हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा तबीयत थोड़ा सा अभी सही लग रहा है। चिकन पॉक्स जब होता है तो बहुत ही ज़्यादा बॉडी में वीकनेस आ जाता है। जो ये आ, छाले जैसे जो ये दाने पड़ते हैं और कई तरह के होते हैं। मुझे तो तीन तरह के हुए थे, बहुत ज़्यादा बड़े, फिर थोड़े से छोटे, फिर थोड़े से छोटे और पूरी बॉडी में हो गया था। इस वजह से मेरा तबीयत जो है बहुत ही ज़्यादा ख़राब तो एक हफ़्ते तक था ही। एक हफ़्ते के बाद जैसे जैसे ये दाने सूखने लगे, ठीक हुए, लेकिन उसके बाद से मुझे इतना ज़्यादा वीकनेस आ गया, इतना ज़्यादा कि मेरा किसी काम में मन नहीं लगता है। मुझे सिर्फ़ घबराहट होती है, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोरी सी फील हो रही है। इस कमरे से उस कमरे तक जाती हूँ तो मुझे बहुत ही ज़्यादा थकान सा लग रहा है। पर अभी मुझे ग्यारह से बारह दिन हो गए हैं तो मैंने सोचा कब तक ऐसे बैठे काम चलेगा। हस्बैंड का भी ऑफिस रहता है, बच्चे की ज़िम्मेदारी है, तो इतना सारा काम है। तो मैंने अपना जो काम है दो दिनों से धीरे धीरे करना शुरू कर दिया है। थकान तो बहुत ही ज़्यादा लगता है, मन भी नहीं करता कुछ भी करने का, पर जब दो ही लोग हैं हस्बैंड वाइफ तो ऐसे कब तक चलेगा, तो यही सोच के मैंने थोड़ा बहुत काम शुरू किया। तो अभी मैं झाड़ू लगा के चद्दर बेडशीट जो है चेंज किया। इतने में ही मुझे बहुत ही ज़्यादा थकान लगने लगा, फिर मैं बैठ गई और मैंने सोचा कि चलो काम शुरू करते हैं, धीरे धीरे करेंगे, वैसे भी कौन सा जल्दी है। लड्डू को स्कूल भेज दिए हैं, हस्बैंड ने तैयार कर दिया, मैंने उसका टिफ़िन बना दिया था। टिफ़िन में सूजी के चीले दे देते हैं जो कि बहुत ही इजी तरीके से बन गया था। फिर फीवर की वजह से मेरा मन कर रहा था कुछ आ, अच्छा खाने का, तो इसलिए मैंने आज कद्दू का मसाले वाला सब्जी और चावल साथ में आंवले का खट्टा सा चटनी बनाया, क्योंकि गले में भी छाले वगैरह जो निकले हुए थे उसकी वजह से रोटी खाने में मुझे बहुत दिक्कत होती है। और जो दाल है पूरे हफ्ते बिना हल्दी का दाल और चावल चोखा यही सब बना हुआ था, तो ऐसा लग रहा है जैसे मुझे दाल से नफ़रत सी हो गई है। मुझे सिर्फ सूखी सब्ज़ी खाने का मन करता है या फिर कोई जो फेवरेट सब्ज़ी है वो थोड़ा बहुत खाने का मन करता है। तो इसीलिए मैंने हस्बैंड से बोला अब मैं दो चार दिन तक दाल नहीं बनाऊंगी, क्योंकि दाल का महक मुझे आ, फीवर इतना ज़्यादा था जब तबीयत ख़राब हुआ था कि मुझे महक से ही एकदम से घिन आ रही है। तो इसीलिए उन्होंने मेरी पसंद की कई सारी सब्ज़ियाँ ला के फ्रिज में रख दिया है। फिर मैंने आ, खाना बना दिया। अभी नहाई नहीं हूँ हस्बैंड मेरे। लड्डू को पहुँचा के आ गए थे तो वो शायद बाथरूम में घुस गए थे। तब तक मैं पूरे घर में धीरे धीरे करके झाड़ू लगाई हूँ और ये बालकनी आज आ, मैंने तो झाड़ू लगाया पर यहाँ पे कूलर और थोड़े से लड्डू के टूटे फूटे खिलौने वगैरह थे जो कि हस्बैंड ने शाम को ही हटा दिया था। कूलर जो है दूसरे बालकनी में कर दिया क्योंकि ये जो बालकनी हम ज़्यादा यूज़ करते हैं हमारे जो कपड़े हैं इसी बालकनी में ज़्यादातर सूखते हैं और अभी अब धीरे धीरे मौसम भी चेंज हो रहा है धीरे धीरे सर्दियाँ भी शुरू ही होने वाली हैं तो ड्रायर करके कपड़े जो हैं यहाँ से वहाँ तक बालकनी में फैला देंगे तो मुझे छत पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरे जो कपड़े हैं बहुत ही आसानी से ही बालकनी में सूख जाएगा, इसीलिए उन्होंने ये पूरा बालकनी खाली कर दिया और मैंने सुबह सुबह झाड़ू लगा दिया। तो अब धीरे धीरे तबीयत जैसे जैसे सही होगा वैसे वैसे मेरा काम शुरू होगा अच्छे से, मेरे डेली के ब्लॉग भी बनेंगे। तो अभी मैं नहा चुकी हूँ, सोचा कि हस्बैंड पहले ऑफिस चले जाएं, फिर थोड़े से बर्तन वगैरह थे, नाश्ता हुआ था सबका तो वही बर्तन धुला था, तो मैंने सोचा कि जाने के बाद नहाऊंगी, बर्तन धुल के नहाऊंगी। पूजा वगैरह तो अभी मुझे नहीं करना है क्योंकि जो दाने हैं जब तक ख़त्म नहीं हो जाएंगे, जड़ से एकदम सूख के निकल नहीं जाएंगे, तब तक मंदिर नहीं छू सकते हैं। कहते हैं ना कि अगर मतलब बॉडी में कुछ भी दाने हुए रहते हैं, कट्टा पीटा रहता है तो मंदिर नहीं छूते हैं, पूजा नहीं करते। तो हस्बैंड और लड्डू दोनों लोग पूजा रोज़ ही कर लेते हैं। फिर यहाँ पे मेरा नाश्ते का टाइम हो गया। हस्बैंड मेरी आजकल चुकंदर, कैरेट और जूस, सब्जियाँ, इन सब चीज़ों पे मुझे एकदम खिलाना पिलाना ज़बरदस्ती समझ लीजिए करके शुरू कर दिए हैं, क्योंकि मेरी जो तबीयत है आ, सही होने का नाम ही नहीं ले रही है, वीकनेस ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। तो इसीलिए वो जो है लाके सब चीज़ रख दिए हैं। तो अब वो लाए हैं तो अच्छा तो मुझे नहीं लगता चुकंदर वगैरह, पर मैं क्या करूँ, मेरा जो खून है वो भी कम हो गया है। दाने जो है बहुत ही हार्ड होते हैं, बॉडी को एकदम वीकनेस बना देते हैं, खून भी जो आपकी बॉडी में है वो खींच लेते हैं। तो इसीलिए ज़्यादातर अब मुझे ताकत वाली चीज़ें ही इधर खाना पड़ेगा कम से कम पंद्रह दिन में, तब जाके मेरा जो बॉडी है पहले जैसा रिकवर हो के ठीक हो पाएगा। तो इसलिए मैंने सोचा लाए हैं तो मैं नाश्ता कर लेती हूँ। नाश्ता कर ली थी, फिर साढ़े बारह बज गया और लड्डू को हस्बैंड ला के पहुँचा गए। साथ में उन्होंने नारियल पानी और कच्चा गरी का गोला और मौसमी का दो ग्लास जूस ला के दे दिया और ज़बरदस्ती बैठा के पिला भी दिए थे। तो कल मैंने मौसमी का जूस पिया, वैसे थोड़ा सही लग रहा था, खट्टा खट्टा सा लग रहा था, अच्छा लग रहा था। फिर मैं सो गई थी।
लड्डू को लेकर, क्योंकि लड्डू भी सुबह जल्दी उठते हैं तो थकान की वजह से वो भी स्कूल से आने के बाद थोड़ी देर के बाद सो जाते हैं। सोने के बाद मुझे थोड़ी सी फिर से भूख लगी तो मैंने थोड़ा सा चाय और रस लिया। वैसे जब से भी तबीयत ख़राब हुई है मैंने चाय पीना छोड़ दिया है, क्योंकि चाय में अदरक मिर्च ये सब डालने से गले में मुझे बहुत जलन होता था और गर्म चीज़ें भी इन सब बीमारी में नहीं पिया खाया जाता है, तो इसलिए मैंने चाय पीना छोड़ दिया था। सिर्फ जूस और ठंडा दूध और फ्रूट्स, यही सब चीज़ें मेरा हफ्ते दस दिन से ज़्यादा चल रही है। तो धीरे धीरे अब मेरा तबीयत में सुधार लग रहा आने वाला है। फिर अचानक से हमारे यहाँ बारिश हुई और मैं शॉर्ट मैक्सी ड्रेस पहनी थी, मुझे बहुत तेज़ से ठंडक लग गया था। फिर मैंने टॉप पहन लिया उस पर। ये मैक्सी ड्रेस है, इस पर टॉप भी साथ में मिला हुआ था, पर मैं टॉप कम ही पहनती हूँ क्योंकि दाने वगैरह की वजह से मुझे बहुत गर्मी बॉडी में होती है। आ, मैं बताऊँ दस दिनों से मेरे यहाँ चौबीस चौबीस घंटे एसी चला है, पाँच हज़ार तो मेरा बिजली का बिल ही आ गया है। पर यह है कि एसी की वजह से इतने हैवी बीमारी में मैं जो है समझ लीजिए मेरा बीस परसेंट जो तकलीफ़ थी बॉडी की वो कहीं ना कहीं कम थी, क्योंकि आ, ये जो होता है चिकन पॉक्स, इसमें बहुत ही ज़्यादा बॉडी में गर्मी आ जाती है, बहुत ही गर्मी लगता है, इचिंग होती है, बहुत ही ज़्यादा उलझन होती है, बेचैनी होती है, तो सब चीज़ें मेरे साथ हो रही थी। पर एसी की वजह से ठंडक था रूम में, तो इसलिए मैं समझ लीजिए जी गई, नहीं तो आ, मुझे उम्मीद नहीं था मैं जी पाऊँगी। मुझे तो यही लग रहा था कि मैं तो अब गई, अब मेरा बचना अब मुश्किल है। फिर शाम के साढ़े पाँच बजे का टाइम हो गया था। फिर मैं बर्तन यहाँ पे साफ़ कर रही थी। मैं सो के उठ के चाय और टोस्ट खा चुकी थी, बर्तन साफ़ करी और मेरा बेटा भी सो के आया, उससे भी अब भूख लगा तो मैं जब चाय बना रही थी उनके लिए भी दूध निकाल दी हूँ। तो मैंने कहा दूध थोड़ा सा गर्म है, आप चलो मैं बर्तन धुल के लेके आती हूँ। तो यहाँ पे मेरा जो बर्तन था फटाफट मैंने धुल लिया है। और काफ़ी दिनों की बात सच बताऊँ अब मैं बर्तन धुलना शुरू की हूँ, क्योंकि मेरे हाथ के हथेलियों में भी दाने बहुत सारे निकल गए थे झलके टाइप के, तो मैं कुछ भी नहीं कर पा रही थी। ऐसे हाल में मेरे हस्बैंड ने मेरा बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट किया। मैं जितनी भी उनकी तारीफ़ करूँ, जितना भी उनको थैंक यू बोलूँ, उतना ही कम है। फिर यहाँ पे थोड़ा सा आज चाय पीने के बाद से मुझे गले में जलन सी लग रही थी। फिर मैं यहाँ पे हवा चल रहा था, बारिश हुई थी थोड़ी देर पहले, टहल घूम ली। फिर लड्डू का होमवर्क बहुत सारा आज आया हुआ था मैसेज में, कम से कम आठ पेज था, तो मैं यहाँ पे बैठ के उनका होमवर्क करवा रही हूँ। तो फ्रेंड्स ये मेरा छोटा सा ब्लॉग आप लोग के साथ शेयर की हूँ। काफ़ी दिन हो गया था आप लोग से बात नहीं किया था। उम्मीद करती हूँ आप लोग को पसंद आया होगा।